नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का StudyIQ PCS channel पर। मेरा नाम है अभिषेक और आज bihar ki khabar में हम दो नई खबरों को जानेंगे और उनको समझेंगे कि प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से वो न्यूज़ क्यों इंपॉर्टेंट है। टॉपिक है आज का बिहार के लिए वंदे भारत ट्रेन्स और जीविका हाट, जो कि अभी अभी रिसेंटली इसको स्टार्ट किया गया है। अगर आप मुझसे टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल है, लिंक मेरा learn and grow with Abhishek, you can just scan this Q R code also, यहाँ से भी आप इस टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो सकते हैं। डिस्कशन ग्रुप है टेलीग्राम पर ही, discuss and grow with Abhishek, और ईमेल आईडी है Abhishek dot Singh at the rate study I Q dot com. You can just mail me on this email ID for any queries. StudyIQ PCS ने फाउंडेशन सेक्शन बैच थ्री लॉन्च कर दिया है। ए के एस लाइव कोड का आप यूज़ करेंगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप तैयारी कर रहे हैं Uttar Pradesh, Haryana, Bihar, Madhya Pradesh, Odisha, Punjab, Assam, West Bengal और जम्मू एंड कश्मीर स्टेट पीसीएस की, तो जल्दी से जाइए StudyIQ PCS की वेबसाइट पर जाके इस कोर्स को परचेज कर लीजिए। फाउंडेशन का बैच है, Pre Mains की तैयारी इसमें साथ साथ करवाई जाती है, मेंटरशिप इसमें मिलेगी, टेस्ट सीरीज इसमें मिलेगी, नोट्स इसमें मिलेंगे, तो बिल्कुल देरी मत करिए, तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का पहला जो टॉपिक है वो है Vande Bharat trains. Bihar gets four more Vande Bharat trains. तो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्टार्ट भी किया है ये चीज़, अभी रिसेंटली ये चीज़ आई है। तो इसका क्या इंपॉर्टेंस है हमारे एग्जामिनेशन के लिए, ये समझते हैं। देखिए चार है, four more Vande Bharat train, it's a very big number. अगर आप देखेंगे कि बिहार से आने जाने वाले लोगों की जो संख्या है वो कितनी ज़्यादा रहती है, डिमांड कितनी ज़्यादा है, तो उस डिमांड को फुलफिल करने के लिए ट्रेन्स भी चलाई गई हैं। देखते हैं कि कौन कौन सी ऐसी जगह हैं जिनके बीच में चल रही हैं। Four new Vande Bharat train in Bihar, कहाँ के से किसके बीच में चल रही हैं, यहाँ पे देखते हैं। टाटा नगर और पटना के बीच में है, भागलपुर हावड़ा, गया हावड़ा और साथ में देवघर वाराणसी के बीच में आपको चलेगी। तो ये जो चार रूट्स हैं यहाँ इनके बीच में चलाया गया है, ये इंपॉर्टेंट है फॉर द प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव. ऐसा पूछ सकते हैं कि प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव में कि कितनी वंदे भारत ट्रेन चलाई गई हैं, ठीक है। आ, ऐसा भी पूछ सकते हैं प्रीलिम्स में एमसीक्यू के तौर पे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के तौर पे कि चार ऑप्शन दे देंगे, उनमें से पूछा जाएगा कि कौन सा ऐसा रूट है जहां पर वंदे भारत ट्रेन नहीं चल रही है, because this was a news और बहुत ही रिसेंट की न्यूज़ है। तो आने वाले जो एग्जाम है, सेवेंटियथ bpsc का पेपर है या फिर अन्य जितने भी वन डे एग्जामिनेशन होते हैं उनमें भी ये चीज़ पूछी जा सकती है आपसे। तो you can just remember this कि कौन से रूट्स पे चलती है। ये बात होगी प्रीलिम्स की, ये प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से चीज़ें हो गई। अब देखते हैं कि मेंस के पर्सपेक्टिव से क्या चीज़ होती है। आ, अब देखिए वंदे भारत ट्रेन है, तो वंदे भारत ट्रेन का पर्पस क्या है चलाने का, उनके एडवांटेज क्या है, ये यहाँ पे लिखे हुए हैं। पहला एडवांटेज देखिए क्या लिखा हुआ है, फास्टर ट्रैवल, जो स्पीड है वो ज़्यादा होती है, ठीक है, लेटेंसी नहीं होती है किसी भी स्टेशन के बीच में। तो बिहार बदनाम भी इस वजह से ही है कि वह वहाँ पे ट्रेन्स डिले बहुत होती हैं। बिहार मतलब दिल्ली से जो आने वाली ट्रेन्स होती हैं यूपी तक तो सही चलती हैं, लोग यूपी के बाद जैसे ही जाती हैं वहाँ पे ट्रेन्स का डिले होना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन अब नहीं होगा, फास्टर ट्रैवल होगा।
एक तरीके से अकाउंटेबिलिटी बनती है, अकाउंटेबिलिटी बनती है यहाँ पर कि भाई फास्टर ट्रैवल करना है, टाइम से आगे बढ़ना है और टाइम से स्टेशन पे पहुँचना भी है। इंडियन रेलवेज का ये एक तरीके से एक एक ऑब्जेक्टिव है, तो इस ऑब्जेक्टिव से लोगों को एडवांटेज भी होगा। तो फास्टर ट्रैवल एक मेजर पॉइंट यहाँ पर हो गया। मेंस में आप ये अगर आता भी है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है तो उससे क्या लिखोगे, तो ऐसे आप कनेक्ट कर सकते हो। सर्विस जो होती है ना, सर्विस बेटर दी जाती है। सेकेंड पॉइंट है मोर कंफर्टेबिलिटी। कंफर्टेबिलिटी जो है वो बढ़ चुकी है, ठीक है, अधिक आरामदायकता ये इस जो ट्रेन चली हैं इनसे मिलने वाला है बिहार के लोगों को जो ट्रैवल करने वाले होते हैं। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा फ्रीक्वेंट ट्रैवल करते हैं, तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा ये चीज़। और सेफ्टी का एक इशू होता है, तो सेफ्टी भी यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं, सेफ्टी, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है जो मैं यहाँ पॉइंट लिख रहा हूँ, ये सब आप फील फील भी करोगे, फेस भी करोगे अगर आप कभी ट्रैवल करते हो तो, और ये चीज, इस चीज़ की वैल्यू भी रहती है। तो एक तरीके से जो टिकट की हाई प्राइस रहती है उसमें आप ये चीज़ें ले रहे होते हो, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हाई प्राइस है, बहुत ज़्यादा रेट कर दिया है, ऐसा नहीं है। उसमें कुछ सर्विसेज भी प्रोवाइड की जाती हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, लोगों लोग डिमांड भी करते हैं ऐसी सर्विसेज की। एफिशिएंट कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी जो है, कनेक्टिविटी का मतलब है कि भाई स्टेशंस के बीच में के बीच का जो समय की जो दूरी होती है, अगर आप रोड ट्रैवल करते हो तो उसमें समय ज़्यादा लगता है, ट्रेन ट्रैवल करोगे तो समय कम लगेगा, जल्दी से पहुंच जाओगे। फर्स्ट पॉइंट के साथ साथ कनेक्टिविटी जो है, कुशल कनेक्टिविटी, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आपका हो जाएगा। नेक्स्ट इज इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट. अब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है, अगर ऐसा होगा कि बहुत सारी ट्रेन चल रही हैं, ठीक है, वंदे भारत ट्रेन चल रही हैं, इसका ये मतलब है कि कोई अगर बिजनेसमैन भी है, अगर उन्हें भी ट्रैवल करना है तो डेफिनेटली कि उनके पास ये रास्ता है कि हाँ भाई इजीली टाइम से ट्रेन चलती है, टाइम से वो अपने शहर से किसी और शहर तक जा सकते हैं, और बिजनेस का जो एक इकोसिस्टम बन सकता है यहाँ पे, एक पारिस्थितिकी बन सकती है बिजनेसेस की, वो बहुत अच्छी डेवलप हो सकती है। तो उसके लिए बहुत बड़ा कदम है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, बहुत बड़ा एक एक तरीके से ये कदम ही है, एडवांटेज ही है वहाँ के लोगों को, और एक तरीके से आसपास के जो ज़िले हैं, ठीक है, इंटर डिस्ट्रिक्ट जो कम आ, आ, जो पैसेंजर हो सकते हैं वो भी इसमें आ सकते हैं, इंटर डिस्ट्रिक्ट बिहार के अंदर ही, और इसके अलावा बिहार के बाहर इंटर स्टेट जो ट्रैवल करने वाले लोग होते हैं वो भी जा सकते हैं इसमें। तो बुनियादी ढांचे का विकास एक ये मेजर पॉइंट हो गया। और इम्प्रूव्ड पैसेंजर एक्सपीरियंस, जैसे मैंने बताया आपको सेफ्टी वाला पॉइंट, तो सेफ्टी वाला पॉइंट यहाँ पर काफी मायने रखेगा, ठीक है, ये चीज इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो ये हो गए एडवांटेजेस वंदे भारत ट्रेन के। मेंस के पर्सपेक्टिव से अगर आपको इन चीज़ों को कनेक्ट करना है, देखिए कुछ नहीं करना है, आपको डायमेंशंस को पिकअप करना है। किन किन डायमेंशंस को आप पिकअप कर सकते हो अपने आंसर्स में, उनको अलग अलग पॉइंट के जरिए आप उसको मेंशन कर देंगे तो आपके मेंस भी बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेंट आंसर होंगे, बहुत ज़्यादा इनरिच्ड आंसर आपके हो जाएंगे मेंस एग्जामिनेशन में। आते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है हमारी दिल्ली हाट की तरह बिहार के तीन जिलों में बनेगा जीविका हाट। जीविका हाट की बात जो मैंने अभी आपको फर्स्ट स्लाइड पे दिखाया था, जो टाइटल दिखाया था, तो जीविका हाट है क्या? बेसिकली वो कुछ नहीं है, दीदियां जो होती है, मतलब दीदी लोग जो होती है, मतलब वुमेन, ठीक है, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए ये इनिशिएटिव चलाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वुमेन एम्पावरमेंट, महिला सशक्तिकरण। महिला सशक्तिकरण के लिए ये पॉइंट एक तरीके से बनाया गया है इसको। बिहार के तीन जिलों में बनेगा जीविका हाट, दीदी लगाएंगी इन सामानों के स्टॉल। कौन कौन से ऐसे स्टॉल्स लगाए जाएंगे वो देख लेते हैं। देखिए स्टॉल्स में आएगा आपको मिथिला पेंटिंग, शिल्प, क्राफ्ट, अचार, इसके अलावा मत्स्य पालन और बहुत तरीके के स्टॉल्स लगाए जाएंगे। और उसमें कौन मेजर पर्सन रहेंगे, you can see women, women led ये रहेगा, महिलाओं के द्वारा ये चलाया जाएगा। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पे समझना, ये चीज़ थी भी। अच्छा, इसका पर्सपेक्टिव क्या है एक तरीके से मेंस की तरीके से, ठीक है। प्रीलिम्स के लिए चलो देख लेते हैं कि क्या चीज़ है। प्रीलिम्स के लिए क्या रहेगा यहाँ पे, लाइक दिल्ली हाट, नाउ जीविका दीदी हाट कहाँ पे स्टार्ट किया गया है? बिहार में स्टार्ट किया गया है। और कौन कौन सी जगह है यहाँ पे? समस्तीपुर, भोजपुर और नालंदा, ठीक है। समस्तीपुर नाम लिखा हुआ है यहाँ पे, देखिएगा, समस्तीपुर है, भोजपुर है और नालंदा जिले हैं। और यहाँ पर स्टार्ट किया जाएगा। किस जगह पे स्टार्ट किया जाएगा, एवरीथिंग is written here. देखिए क्या क्या चीजें प्रोडक्ट मिलने वाले हैं यहाँ पे। पहला है कि हैंडमेड प्रोडक्ट्स, हस्त निर्मित उत्पाद यहाँ पे मिलेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स यहाँ पे मिल पाएंगे आपको। सुधाज मिल, सुधा एक कंपनी है, उसका एक मिल्क जो प्रोडक्ट होते हैं वो यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। सुधा का जो दूध प्रोडक्ट है वो मिल जाएंगे। जो ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, हरी सब्जियां, वो भी इसमें मिलेंगी। और इसमें वर्क कौन करेगा इन सारी स्टॉल्स में? वुमेन, वुमेन लेड इनिशिएटिव्स हैं ये सारे। जन औषधियाँ, जन औषधियाँ क्योंकि ये भी एक इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव है, इससे भी हमें देखना पड़ेगा आ, क्योंकि बीमारियां अगर हैं तो उसके लिए औषधि प्रोवाइड करना, जो मेडिसिन हैं वो प्रोवाइड करना बहुत ज़रूरी है। तो जन औषधि भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। प्लेसेस कौन कौन सी हैं? Old government buildings located in the Samastipur, Bhojpur and Nalanda districts. तो पुरानी जो गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं वहां पर इनको लगाया जाएगा। ऐसे तो उनके लिए अलग से कोई चीज़ स्टार्ट नहीं करी गई कि यहाँ पर स्टार्ट होगा, एक जगह निर्धारित है कि भाई गवर्नमेंट बिल्डिंग है वहां पर इसको स्टार्ट कर सकते हैं, तो उस जगह पे करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट कहाँ पे है? जो मनरेगा के अंतर्गत बनाई गई जो बिल्डिंग्स होती हैं उनमें इसको स्टार्ट किया जा सकता है, ठीक है, उनमें इनको स्टार्ट किया जा सकता है, उनमें ही स्टार्ट करना भी है। इससे होगा क्या, मैंने आपको बताया महिला सशक्तिकरण एक बहुत बड़ा फैक्टर है यहाँ पे, महिला सशक्तिकरण एक बहुत बड़ा फैक्टर है यहाँ पे। इसके अलावा जो, क्योंकि महिलाएं ही इसको रन करने वाली हैं, इसका मतलब है कि इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से या फिर आर्थिक परिप्रेक्ष्य से आर्थिक परिप्रेक्ष्य से ये इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है यहाँ पे कि महिलाओं को एक तरीके से हमें बढ़ाना है, है ना, उनका सामाजिक स्तर भी बढ़ाना है, उनकी जो मेंटल लेवल होता है कि वो नहीं कर सकती हैं, वो घर में रह सकती हैं, तो इस चीज़ को तोड़ना है और वो आगे निकल के आएंगी, इकोनॉमिक एक तरीके से वो डेवलपमेंट कर सकती हैं अपना भी, फैमिली का भी और आगे आने वाली जनरेशन्स का भी। तो इस महिला सशक्तिकरण को बढ़ाने के लिए ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है बिहार गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये हो गई बात आज के बिहार के न्यूज़ की जो हमने आज कवर किया। पहला हमने कवर किया वंदे भारत ट्रेन्स जो कि चल रही हैं प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से। दूसरा हमने देखा जो महिला के महिला जो दीदी हाट है, आ, नाम भी दिया गया है दीदी हाट इसी वजह से, जैसे क्योंकि महिलाएं हैं उसमें काम करने वाली हैं। तो ये आज हमने कवर किया। मिलते हैं अगली खबर जो आएगी वो बिहार में, बिहार की जो खबर आने वाली है उसको कवर करेंगे। बिहार की खबर में एग्जाम के लिए जितनी चीज़ें यहाँ पे आपको प्रोवाइड की जा रही हैं सभी को अपने साथियों के साथ शेयर भी करिएगा, लाइक भी कर सकते हैं आप अगर पसंद आता है तो, और StudyIQ PCS channel को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ पर आपके लिए ही सारी चीज़ें फ्रीली अवेलेबल करने के लिए StudyIQ तत्पर है। मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ में, तब तक के लिए जय हिंद, take care everyone, good bye.